लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करें लिए करें लिए अल्टरा चनल्स बाम करें रिए। करते हैं झाल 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 मा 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 नहाँ नहाँ पेटे तु रो क्यो रही है क्या हुआ नहाँ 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 पेटे तु रो क्यो रही है क्या हुआ क्या बात है नहाँ नहाँ अच्छा चल बैठ बेटा बता क्या हुआ नेहा रोना बंद कर और बता क्या बात है ममा राहुल कौन है राहुल हाँ और मिला अंटी और राज अंकल का बेटा राहुल कौन है वो तुम्हें काम मिला अब तो बहुत बढ़ा हो गया होगा ना कैसा दिखता है वह हां बताने हां कैसा दिखता है राहुल लेकिन अगर मैं उनका बेटा हूँ तो यहां आपके पास कैसे आगया तुम्हारे जन्म से पहले की बात है हमारे एक छोटा सा घर था जहां तुम्हारे पापा तुम्हारी दादी मैं और हम सब का लाडला राहुल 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 कितना टाइम लगा रहा है बातरूम में दादी दादी यह क्या है तेरे बाल कितने गिले हैं बिमार हो जाएगा बेटा तू बिना समझता नहीं दादी मेरे कप्ड़े का हैं तेरी मान ने इस्तिकर के वहां रखे हुए ज़ें जांरे पहन दादी अगर में पहन लूंगा तो दाधी क्या करेंगी डाधी पहनाएगी आज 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 चारूं कपड़े हो गया दादी आपको पता है आज मेरे श्व्डि की रस और शारी स्कुल में सिप्रिक्ट हुआ हूँ पता है पता है पापा अप्पा अरॉस बात नहीं कर सकत Trustee तुम ılकिटा है ऐजे ख़ूरा अध्यूल कंग वा यह असको जाए घोंचना एटार कॉत भूल क्या यह कर दो आडियो 2009 कितनी देद लगाओगे जल्दी करो कांग तुम क्या बात है क्या हुआ अरे बाट रुमाल रोज की जगह पर तो रखा है अच्छा वो उर्मिल्या जी से बात जरू कर लेना राज जी ने कहाए कि अपने रिजॉर्ट की जो प्रेसेंटेशन है मैं जरूर दे तो उर्मिल्या अज मेरी चार-चार प्रेसेंटेशन से देखो की काम कहां बनता है पापा अज मेरी गो कर्टिंग की जई है यह तैस बेर गूड प्रेसेंटेशन पर महनत बहुत कीया कांग्शा कहीं काम तो बन जाना चाहिए ना बापा आई मेरी गो काल निग जो फोर्स आँगा अरे ब मा तुम परिशान क्यों होती एक बार मेरा ये रिजॉर्ट का काम शुरू हो जाए सारी परिशानियां दूर हो जाएंगे पेटा पिछली बार भी तुने यही कहा था अच्छी भली नौकरी को छोड़कर बिजनेर शुरू कर दिया नतिजा क्या हुआ तेरे बाबुजी का ब वैसे भी मुझे विश्वास है इस बार करुन जरू सक्सेस्फुल हो जाएंगे और फिर सब तो चली रहे ना अब टेंशन मत लीजे मा सब ठीक हो जाएगा अच्छा मैं चलता हूं चलो तो में स्टेशन छोड़ देता हूं बाबा आज तीन बजे मेरी बड़ी मैं आप तो हैंगी ना मैं कोशिस जरूर करूंगी लेकिन प्रॉमिस नहीं कर सकती क्या है ना आज जोर मिला अंटी की एनिवरसरी है तो लंच के बाद वो तो रहेंगे ने फिर इतनी सारी मीटिंग से मेरा रहना ज़रूरी होगा ना थीक है आने की जरूरत नहीं है मैं अ मैं हूना मैं आओंगी कोई सरूरर नहीं है दादी मैं के ले चला जाओंगा लेकिन बैठा मुद्धी किसी सा बात ने करनी है और बैठा बैठा बैस्ट उफ लख कम एन और मिला विष्यर वेरी वेरी हैपी अनिवरसरी थैंक्यू थैंक्यू सो मुछ इसको जरा टेबल पर आज याद है ना जर्मनी से आए हुए क्लाइंस के साथ लंच मीटिंग है उन्हें सैंपल जाने का कोई बात नहीं मैं चली जाओंगी थैंक्यू सो मच पता है आज मैं और राज साथ में लंच करने की सोच रहे हैं शाम को पार्टी है प्रिवसी तो मिलेगी नी वैसे मैं और तुम मुझसे रिक्वेस्ट करना ही वाली थी लेकिन मैंने पहले ही कह दिया हां थैंक्यू सो मच कितने बज़े जाना है एक बज़े अप्राइब प्रॉमिस्यों आकांक्षा कि जब तुम्हारी एनवर्सरी होगी उस दिन मेरी तरफ से तुम्हें पूरे दिन की कमें अरे वा कितने प्यारे फूले किसने भीजे ए खूबसूरत बीवी के लिए एक स्मार्ट इंटेलिजेंट और हैंसम हस्बंडने और राज और में हपी अनिवर्सरी हूँ सेम्टी यू वाटर सप्राइस थैंक्यू सो मच बस्ट अर्क्या और क्या और क्या अर्क्या अनिवर्सरी यह रहाँ अज शाम को आप तरुन जी पाटी पे तो आरे ना हां आए के सानी अचली अर्मिला आज शाम को मुझे राहूल के पास रहना होगा क्यों कोई खास बात है सब ठीक तो है अचली राहूलाद सवेरे बहुत नाराज होकर चला गया था आज उसकी गो काटिंग की रेस है और वो जाता था कि मैं और तरुन उससे देखने आ जाए चेर करने आ जाए लेकिन अचानक तरुन की कोई अपॉइन्मेंट आ गई और म मेरी तुम्हें हमारी मीटिंग में आना है है तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम्हें राहूल के पास जाना है क्या तुम नहीं जानती कि तुम राहूल के पास जाओगी तूसे कितनी खुशी मिलेगी जानती और मिला लेकिन ये मीटिंग भी तो और तुम्हारे अनिवर्सरी का लंच ओफो उसकी फिक्र तुम मत करों एंडिस इन ओडर तुम रेस में जा रही हो पर शाम को पांच पिजी तक आकर ओफिस का सारा कम निप्टा लेना थैंक यू सो मच अर्मिला मैं जरू रहांगी अन टाइम मैं प्रॉमस सुरी तुम्हारा लंच ना इस ओके राहुल आगांग्षा को देखके बहुत खुश होगा ना मैं समझताम आंडरस्टेंड वर्मी कभी कभी सोचताम काश वा एक्सिट नहीं होता काश तुम्हारा मिस्करिज नहीं होता काश डॉक्त्र यह नहीं कहता कि तुम मानी बंग सती लेडीज एंड जेंटलमेन गुड आफ्टरनून आइम अनिल शर्मा दोस्तों आज लगता है मुंबई महानगर की सभी सड़कें इस मैदान की तरफ मुड़ गई हैं एक कॉंपटिशन भरा माहौल है और यहां पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि रेस शुरू होने वाली है सारे पार्टिस्पेंट्स ने अपनी पोजिशन ले ली है तो लीजिये रेस शुरू हो रही है जा हूं योर मार्क्स गेट, सेट, गो और यह रेस शुरू हो चुकी है नभी बच्चे कोशिश में एक दूसरे से आगे निकल जाने की दर्शकों में भी अपूर्ब उत्सा है बहुत ही दिल्चस प्रजारा है अभी पार्ट स्पेंट चीत और पोशिश कर रहा है तूसरे से आगे जाने की सौम अच्छा होगा तुम आगे आकंशा उसका मनी नहीं कर रहा था लेस में पार्टिसिपेट करने के लिए वो देखो राहूर राहूर अचानच साथ नंबर की गाड़ी ने पूरी स्पीड पकड़ ली है जिसे चला रहे हैं जीके स्कूल के मास्टर राहूल उरूने टर्णिंग पॉइंट पर शार्ट धन लेते हुए नहरू विद्यापीट के मास्टर मतने को पीजे छोट गया है सबी लोगों मास्टर चकित करते हुए बड़ी ही तेजी से मास्टर राहूल अपनी गाड़ी आगे बढ़ा रहे हैं अरे वाह आप देख सकते हैं कि थोड़ी देर पहले जीके स्कूल के मास्टर राहूल जो सब से पीछे थे बड़ी ही तेजी से अपनी गाड़ी आगे ले आये हैं और जिस तरह से उन्होंने शार्प डर लेते हुए सब को क्रॉस किया है और पीछे छोड़ा है उसे लेखते हुए लगता है कि उन्हें कोई भी बीट नहीं कर पाएगा और आज की गोकार्टि बेस के विलर हो सकते हैं मास्टर राहूल अरे ये क्या साथ नंबर की गाड़ी अचानक लहराने लगी है लगता है कि मास्टर राहूल का गाड़ी पर से कंट्रोल कमजोर पढ़ रहा है कभी इधर तो कभी उधर डखमगा की गाड़ी की स्टेरी को उन्होंने एक ही हाग ने थाना हुआ है और उसका दूसरा हाग उनके हैलमेट पर है लगता है उन्हें चटनरा रहा है फिर भी वो अपनी गाड़ी की स्पीड को लगातार बढ़ा रहे है जैसे उन्होंने धाल लिये कि ये रेस वही चीटेंगे अरे लेकिन इनकी गाड़ी दख्मगा रही है आगे मिया हुआ फिर अपनी गाड़ी की स्पीड को लगातार बढ़ाय जा रहे है और जिस तरीके से उन्हें की गाड़ी कभी दाएं बगभी बाएं की तरब पुन रही है इससे इसकती कभीर हो सकती है कि कैस अच भूसा करें जिए नहीं दूसे नहीं प्लीज आप लोगी है रुकिये बेटी सब ठीक हो जाएगा कि मीटिंग शुरू हो गई क्या आक अंच्छा अभी तक नहीं पहुंची तुमने उसे फोन ट्राय किया तुम दुबारा ट्राय करो मैं भी ट्राय करते हैं आपको ज्यादा देर तक नहीं रोकेंगे चले बाबा ऐसा बाई हाँ एक मिनिट हाँ और मिला होस्ट हैं जो मीटिंग थी ना उसमें अकांच्छा अभी तक नहीं पहुंची आल जिस्ट ट्राय ठीक तुम फोन कर लो मैं जैकेट ले आता हुआ प्रेशन आइस जैकेट कर रहे बादाए यह एक आजिए आज़े अच्छा आग्या इस्क्यूस्मे प्रेश्ड वह यूज़ मेरा मेरा बेटा राहुल देखें मुझे आप लोगों से कुछ जरूरी बात करनी है सब ठीक तो है न डॉक्टर राहूर वो अभी बहोश है आप लोग प्लीज मेरे कैबिन में आए तुम जा बेटी मैं देखती हूँ हलो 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 आंटी मैं उर्मिला बोल रही हूं आकांग्छा है हुँ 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 अग्री साम हुँ देखिये मैं जो आप दोनों को बताने जा रहा हूं आप दोनों को हिमत से काम लेना होगा आपके बेटे को ब्रेइन ट्यूमर है इते घ्र आप आपके यह स्थमर आपके आपके प्द Talk प्रेंटुमर डॉक्टर इसलिए वो चकर खाकर गिर गया था लेकिन लेकिन डॉक्टर साम आज से पहले तो ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं हुआ देखिये आज नहीं तो कल यह होना ही था लेकिन डॉक्टर इसका एलाज तो सर्जरी इस वैसे तो यह एक बहुत बड़ा ऑपरेशन है लेकिन मेडिकल साइंस ने तरक्की कर ली है कि सब कुछ धीरे-धीरे बहुत आसान हो गया है डॉक्टर कुलकरणी अब तक 16 अपरेशन कर चुके जिसमें से 99 परसेंट सक्सेस्फुल रहे हैं 99 परसेंट एक पेशन को वो नहीं पचा पाय थे हैं कितना कितना महींगा डॉक्टर साम तकरीबन को बीस लाग का खर्चा होगा कर दो कि कि अच्चिए कि अचर टा कि अच्चर का बाव थे हैं कि अच्चिए कि अरी तकर रहीं कि अरी बाव कि अच्चर को कि कि अरुब लड़् भृ को तृ ममः किया हुआ क्या कहा डॉक्ट्टर ने ена अखांखशा बतावना क्या कहा डॉक्टर ने पर्फाह सक incorrigिए क्या है बिद्य क्या है lockman प्रेंट यूमर, प्रेंट यूमर, हा मा, हमारे राहुल को प्रेंट यूमर है मा, प्रेंट यूमर, दोक्टर ने का है, ओप्रेशन करना होगा, और अप्रेशन के लिए बीस लाग रोपे लगेंगे माह और अगर इन पैसों के इंदजाम नहीं हुआ तो हमारा राहुल तो मैं क्या कहूं माह मैं क्या कहूं इतने पैसे हमारे पास है नहीं कनल और और अगर पैसों के अंताम नहीं हुआ ना मा तो रहं है एसा नहीं होगा है एसा नहीं होगे हम अपना सब परिछ देंगे कुछ banco विए करेंगे लेकिन वह नहीं और देंगे राहुल मंत मत कीजिए बिल्कुल मत कीजिए राजी आप नमस्ते माजी और मिला मेरा किसी बात की फिक्र मत करो तरुन जी फिकर की कोई की बात नहीं ऑपरेशन का खर्चा मुठा लेंगे अब बिल्कुल परेशान मत होई है एक नर्मला इस वक्त राहूल का ऑपरेशन बहुत जरूरी है तुम पैसों की चिंता क्यों कर रही हो जब होंगे वापिस कर देना और वैसे भी तुम कहां जा रही हो तुम तो मेरे पास नहीं तो हमारा राहूल हमें कमा कर दीदीगा हूं गुड आम रेली हैपी के आप लोगोंने ऑपरेशन का डिसीजन बहुत जल्दी ले लिया तो मैं आज ही दॉक्टर कुलकर्णी से बात कर लेता हूं होफुली दो तिन दिन में ऑपरेशन भी हो जाएगा लेकिन उससे प और ऑपरेशन से पहले फीज जमा करवा दीजेगा जस्ट फर्मालिटी एक्स्क्यूज में हलो हां मिसस सुनीता कैसी है आप सब ठीक है ना नहीं नहीं सुनीता जी मैंने आपको पहले भी समझाया था आर्टिफिशल इंसेमिनेशन में मर्द और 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 औरत का फिजिकल सब्सक्राइब करके नहीं है, दरसल होता यूं है सुनीता जी कि मेल स्पर्म को फीमेल यूट्रोस में प्लांट किया जाता है और यह बहुत सेफ होता है, बलके एक तरह से कहूँ तो यह आपका अपना खून होता है. मैं तो यह कहूंगा कि जू ऑर्तें मास नहीं बन सकती है उनके लिए तो ये एक वर्दान है साइंस का जी हां नहीं घबराने वाली कोई बात नहीं है आप कभी भी अपने हस्बन को यहां लियाएगा और साथ में उस लेडी को भी लियाएगा आल टेक केर अबाओ तो रेस्ट है ओके बाबाइ राहुल सो गया जी मां आप कुछ देर के लिए राहुल की पास बैठेंगे तुम कहां जा रहें बिटी आज उर्मिला ने हम पर कितना बड़ा आइसान किया लेकिन मैंने मैंने तो उसका ठीक से शुक्रियादा भी नहीं किया मैं उसके घर जाकर उसे मिलकर आदी हूँ ठीक है यह उर्मी राज मैं तुमसे कुछ मांग सकती हूँ राज आज मैं जो तुमसे मांगोंगी वो तुम्हारी तरफ से मुझे तौपा होगा चलो ठीक है वेडिंग अनिवस्ट यह क्या है यह वह डॉक्टर आज बात कर रहे थे ना आटिफिशल इंसेमिनेशन अगर कोई दूसरी ओरत तुम्हारे बच्चे को अपनी कोक में रखे तो तुम जानती हो तुम क्या कह रही हो देखो राज इसमें तुम्हारे और उस ओरत के बीच में कोई शारीरीक संब्द होना भी जरूरी नहीं है उर्मिला मैं जानता हूं यह सब लेकिन तो फिर प्रॉब्लम क्या है उर्मिला ऐसी औरत यह पागलपन है राज मैं सिर्फ इतना चाहती हूं कि उस बच्चे में इस घर का खून रहे राज वह हमारा बच्चा हो राज हमारा बच्चा जरा सोचो राज देखो हमकल हमकल छानती आश्रम चलते हैं हां कई अनाथ औरते हैं राज हम उनसे बात करे उन्हें पैसों का लालश देंगे आम शूर कोई ना कोई जरूर तैयार हो जाएगी यह पागल बने उर्मिला प्लीज राज मेरी बात मान जाओ उर्मिला माना कि हम बे आउलाद हैं लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि हमाएं फ्रस्रेट होना चाहिए देखो और मिला समझने क पासी रहने वाला है ना और नौ महीने तक वो उस कोक में क्या पाएगा देखो और मिला 24 घंटे तुम उस औरत को अपने पास नहीं रख सकती हम उसे अपने घर ले आएंगे राज और वो संसकार जो बच्चे को कोक में मिलते देखो और मिला शांती आश्रम से एक अंजान मिलाओ जो हमारे बच्चे को प्यार पीदे और संसकार भी इसलिए तो कह रहा हूं और मिला यह ख्याल अपने जहन से मिटा दो मिटा दो और जिंदेगी भर बे अउलाद रहूं और मिला देखो ऐसी बात नहीं है हम बच्चे को गोद ले सकते हैं वी किन अडॉप्ट चाइल्ड अभी तो तुम संसकारों की बात कर रहे थे ना राज अगर तुम अडॉप्शन के लिए तैयार हो तो पिर यह क्यू नह मैं मलेरा मैं अपिर कम से कम हिसमें बच्चे में तुमहरा कुंतो chali zarad please पर नच चाहती हो राज प्लीज ठाव मां जाओ राझ और में लग फीस देखो राज राज मैं माँ बनना चाहती हूँ ओलाद बिना ओरत का जीवन जैसे सुखा कोई सावन होना कोई मा कहने वाला तो लगता है सुना सुना अंगन अगर कोई दूसरी औरत तुम्हारे बच्चे को अपनी कोख में लिखे तो में बहाँ बनना चाहती हूँ राज जैकराए शेरा वालिदा बोल सांचे दर्बार की जै क्या गलत है क्या सही जब समझ आता नहीं क्या गलत है क्या सही जब समझ आता नहीं तो मैया राह दिखाती है तो मैया राह दिखाती है मन्जिल तक पहुंचाती है जैमा शेरा वाली जैमा दुरगा काली जैमा पहाडा वाली हर दुख हरने वाली जैमा शेरा वाली जैमा दुरगा काली जैमा जैमा दूसरों के वास्ते जीना ही है जिन्दगी दूसरों के वास्ते जीना ही है जिन्दगी दूसरों के गम लेकर उनको दे अपनी खुशी उनको दे अपनी खुशी तरने की क्या बात है होसला गर साथ है तो मैया साथ निभाती है तो मैया साथ निभाती है मंजिल तक पहुचाती है जैमा शेरा वाली जैमा दुर्गा काली जैमा पहाडा वाली हर दुख हरने वाली हर दुख हरने वाली जैमा शेरा वाली जैमा दुर्गा काली जैमा पहाणा वाली अर्दु भरने वाली जैमा शेरा वाली जैमा जोटना वाली जैमा जैमा शायद किसमत में लिखा है शायद किसमत में लिखा है मैं करम ये कर जाओं अपनी कोख के भूल से गोद किसी की भर जाओं गोद किसी की भर जाओं जैमा शायद किसमत में लिखा है अरे आकांग्षा कहां चलिगे येंदे तुम तरुन मैं उर्मिला का शुक्रियादा करने गई थी इत्तफाकन मैंने उर्मिला और राज की बाते सुनी सब कुछ दिया ये भगवान ने उन्हें मगर आउलाद नहीं दी नौ साल हो गए शादी को उर्मिला कभी मा ने बन सकती उन्हें एक कोक की जरूत है एक जननी की जरूत है एक देवकी की जरूत है और वो चाहते हैं कि वो जननी वो देवकी तुम बनो राइट राइट आन्यूट आन्यूट दुनिया में बिना किसी मतलब के कोई किसी की मदद नहीं करता है नहीं तरण तुम गलत समझ रहा हूं उन्हाने असे कोई बात नहीं की मुझसे उन्हाने तो मुझे कुछ पताया भी नहीं लेकिन मैं चाहती हूं मैं चाहती हूं कि कि यह सौभाग्य मुझे मिले यह पागलपन है नहीं तरुन यह पागलपन नहीं तरुन प्लीज मैं तुम्हारी इजासत और प्यार के बना यह वैसला नहीं लेपाँगी तो तुम्हारे कहने का मतलब है कि तुम उनके एहसान का बदला चुकाना चाहती हूं नहीं उनका एहसान तो हम सिंदे की भर नहीं चुका पाएंगे बस उनकी मदद करने की कोशिश कर सकते हैं बोलो तरुन तरुन तुम हो ना मेरे साथ है कांशा तुम्हें नहीं लगता कि इस वक्त हमें अपने बच्चे के बारे में सोचना चाहिए और उसके बाद फिर अकांशा मा मैं मैंने सब सुन लिया है बेटी बेटी मुझे तुम पर कर्व है कि तुम मेरी बहु हो मेरी बेटी हो कोई भी फैसला करने से पहले एक बार और सोच ले मैंने सोच लिया है मा मैं उर्मिला और राज के बच्चे को अपनी कोक में पालना चाहती हूं उनके बच्चे के चैननी बनना चाहती हूं मैं आका अंक्षा क्या बात है राहूल तो ठीक है ना हाँ उर्मी तरुन जी आये थे आफिस में अपना प्रोपोसल पास करवाने तब तो उन्हेंने राहूल के बारे में कुछ नहीं कहा तो फिर क्या बात है उर्मिला मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूं हाँ बोलो क्या बात है अगर मेरी बात का आप दुनों को बुरा लगे तो मैं माफी चाहती हूं उर्मिला उस रात में तुम्हारी घर आई थी तुम्हारा शुक्रियादा करने लेकिन लेकिन मैंने आप दुनों की बच्चे के बारे में बात सुनी मैंने एक फैसला किया है फैसला? हाँ और ये फैसला किसी के तबाव में आकर नहीं और इसमें तो तरुन और मा की भी मन्जूरी शामिल है आप दुनों मुझे इस लाइक समझे दो तो मैं आपके बच्चे को अपनी कोक में रखना चाती हूँ अपनी कोक के भूल से गोद किसी के भर जाओं गोद किसी के भर जाओं तुम्हारे पापा बहुत खुश थे जब मैंने कंसीव किया आकांक्षा आकांक्षा प्रेग्नेंट है राज राज मैं मा बनने वाली हूँ मैं मा बनने वाली हूँ सुना तुमने तुम बापा बनने वाली हो राज ओ राज गोवर्य तो ग्रेट महान तो अकांक्षा है है ना थैंक्स अकांक्षा तुमने हाई तुमने हाई आज मुझे इतनी खुशी दी है कि आज मुझसे जो चाहो मांग लो मेरी जान भी मांग लो तो मैं खुशी से दे दूंगी तुम्हें इतना खुश देखने के बाद मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए उर्मिला रबने सुनी दुआएं खुशियों के पल है आए हो रबने सुनी दुआएं खुशियों के पल है आए मेरा भी कोई अपना होगा मैं भी मा कहलाऊंगी मैं भी मा कहलाँगी अपना फर्ज समझ के खुद पे कर्ज समझ के अपना फर्ज समझ के खुद पे कर्ज समझ के औरत से जो औरत का है रिष्टा मैं वो निभाऊंगी रिष्टा मैं वो निभाऊंगी रिष्टा मैं वो कि रिष्टा मैं वो हुआ है करते हैं झाल झाल र ح हैं राहुल राहुल है राहुल बता राहुल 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 वे प्रोड़ आपने और प्रोड़ दो जो तो जो प्रोड़ कियो हूँ क्या हुआ सरी और किया है रखेंग आमन याजयन के लिखना है गिए आमने कर दो एक हम यायन आव प्लूप अजयन कोई आमनों को भर्षा आव वहला एक है कि इना आव में जावशा है लो खुआ जो खुआए इमार नियुक कैसी हवा चली, रुत्ये कैसी बदली, मेरे घर का दिया बुजा है, चारो और अंधेरा है कैसी है अंधे के चारो आपाल मुझा एाथ बीक के चारो आपनेडिया कमया है अंधे हमया है राभल मुझा है राभRIS मे zinhoखनेज़ घर अबादे राज राभी राहूर जो एहसास जगे हैं अपने से लगे है जो एहसास जगे हैं क्या इन पे मैं कर लूँ यकी क्या यही मेरा सवेरा है क्या यही मेरा सवेरा है मैं जानता हूं कि तुम अपने अपने राहूल को बहुत मिस्कर रही है मैं भी उसे बहुत मिस्कर रहा हूं पस्सिंदगी में एक ही दुख रहेगा कि मैं अपने बेटे को ज्यादा समय नहीं दे सका क्या करता मैं पैसा कमानी की होड में चुटा हुआ था लेकिन लेकिन पैसा कमानी का जो रास्ता है ना इसकी वज़े भी राहूल ही था बच्चे तो बड़े होकर अपने माबाप का साहरा बनते हैं लेकिन मेरा राहूल इत्ती छोटी सी उमर में अपना फर्स पूरा करके चला गया राहूल कहीं नहीं गया यही है मेरी कोख में वाट हाँ दरुन यह राहूल है जो मेरे पास है और जल्दी तुम्हारे पास भी अपने आपको संभालो आकांग्शा यह हमारा राहूल नहीं हमारा राहूल मर चुका है नहीं नहीं दरुन मुझसे ज्यादा मेरी बच्चे को कौन पैचान सकता है हम लेकिन लेकिन मैं भी तो अपने राहूल को पैचानता हूं और और यह यह राहूल नहीं है हम यही राहूल है तरुन मैं मां हूँ उसकी लेकिन मां इसका बाप नहीं हूँ राहूल मेरा बेटा था लेकिन यह यह मेरा बेटा नहीं है और यही सच्चा है यही सच्चा है तरुन की नाराजगी ने मेरी मम्ता को एक एक नई जिद दे दी थी और मेरे कोक में पलने वाले राहूल के लिए मेरा प्यार बढ़ता ही चला गया लेकिन उस दन के बाद मैंने इस बारे में कभी किसी से बात नहीं की पर मुझे यह विश्वास हो गया था कि मेरा राहूल वापस आ गया है और वहां और मिला मैं अपनी ही दुनिया में जी रही थी आकांक्षा से ज़ादा तो मुझे तुम्हारे आने का इंतजार था कभी तुम्हारा कमरा सजाती तो कभी तुम्हारे लिए चीज़ें खरीद कर लाती हमेशा तुम्हारे ही बाते करती रहती थी तुम्हारे स्कूल के बारे में सोचती पागल सी हो गई थी मैं फिर डिलिवरी के लिए मैं आकांग्षा को हिल स्टेशन ले गई क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि दुनिया वालों को ये पता चले कि तुमने आकांग्षा की कोग से जनम लिया है और में डॉक्टर रागे कांग्रेशिलेशन्स लड़का हुआ है ओ राज डॉक्टर क्या मैं बच्चे को देख सकती हूं ओ शूर हुआ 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 है मैं मा बन गए राज में मा बन गए ओ राज में मा बन गए ओ राज बुबारुको बिटा नौस्टे माची है हलो हां तरुंची जी जी सब कुछ ठीक है हां लड़का हुआ है जी जी बिल्कुल आकांग्शा बिल्कुल ठीक है जी ठीक है बाबाई थैंक यू वेरी मुच आकांग्शा थैंक यू वेरी मुच यू मेट मी सू हैपी अधिंक आकांग्शा को अभी आराम करना चाहिए और बच्चे को भी फीट करवाना है प्लीज अच्छा बेटी मुझे आज जाना है मैं फिर आऊंगी अपना ख्याल रखना बेटी उर्मी उर्मी चले कर वी आयद आकांग्छा लवह थांग्छा फुमुमुमू खुच्ची दो पुच्चुरा ली इस खुशी के बादल ने लहराई कुछ थंदी हवाएं ममता के इस आचल में भर गया खाली दामन मिल गया जीने का कारण धड़कन बनके रहेगा मेरे दिल का टुकड़ा इस दिल में दिल का टुकड़ा इस दिल में दिल का टुकड़ा इस दिल में तुम खुश होना है बहुत खुश हो बहुत ज्यादा मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मैं कहीं खुशी से पागिल नहों हो जाओ राज अज आज मेरा बच्चा मुझे मिलेगा राज गारी तेज चलाओ ना और तेज तो चला रहा और कितनी और में तेज़ चलाओ जल्दी पहुंचना है और भी तेज़ चलाओ जल्दी पहुंचना है तो फिर चलाओ ना अच्छी यह लो बस कि सुनिए या यह आफिए यह यह आफे टाइक यू तांक यू तेंक यू सो अग्यू अपकांग्शा अरे राज राज आकांग्षा यहां पर नहीं है कहां चली गई शायद उसे किसी और कम्रे में शिफ्ट किया होगा शिफ्ट पर क्यूं तुम यहां और मुला और राज भी आएं क्या कली तो मेरी राज से बात हुई थी मैं आज ही तुम लोगों से मिलने आने वाली थी और तुम लोग अचानक नहीं मां हम दोनों ही आये हैं मैं और मेरा राहुल उन्हें तो पता भी नहीं है कि मैं यहां पर हाँ मैं वहां से चली आई मां क्योंकि मैंने फैसला कर लिया है कि मैं अपना बच्चा उन्हें नहीं दूंगी यह तु क्या कह रहे है बेटी यह बच्चा उनका है नहीं मां नहीं यह बच्चा उनका नहीं है यह तो मेरा राहुल है यह हमारा राहुल है मां लेकिन तुम उर्मिला को क्या जवाब दोगी दे दूंगी जवाब उर्मिला को दे दूंगी जवाब लेकिन अपना बच्च वो मेरे बच्चे के हजी से अपनी जिंदगी समारे और मैं उसकी एक मुस्कान के लिए तरस जाओं नहीं मा मैं इतनी महार नहीं हूँ मैं तुम्हारी सारी बाते समझती हूँ बेटी लेकिन अगर उर्मिला को उसका बेटा नहीं मिला तो वो मर जाएगी और अगर मुझसे मेरा बच्चा चेन गया तो तो मैं मर जाओंगी मां मैं मर जाओंगी अकांचा तुम्ह कि अलेव कि अरज जी कि अकांचा यहीं है घर पर कि अगांचा यह बच्चा हमारा नहीं यह बच्चा उनका है मैंने नौ मैने इसे अपनी कोख में रखाए तो कोख में पालने की कीमत वो लोग अधा कर रहे हैं कीमत तुम्हारी तुम्हारी प्रेग्नेंसी का खर्चा हमारे राहूल के इलाज का खर्चा मेरे बिजनस की इंवेस्मेंट हम सब उन्हें वापस कर देंगे तरुन सालों साल बीच जाएंगे अकांशा लेकिन उनके पैसे हम उन्हें वापिस लोटा नहीं पाएंगे हम कमा लेंगे मैं कमा लूँगी तुम कमा लेना हम मिलकर सब वापिस कर देंगे किस के लिए किस के लिए हमारी इस इस बच्चे के लिए वही तुम्हें तुमसे कह रहा हू हूं लेकिन मैं इस बच्चे का बाप नहीं हूँ कि अकंचम मैं सिर्फ कि लिखते कि वो लोग आ गए इस बच्चे को उन्हें वापस कर देना कि अकांग्षा कहा है वो मुझे बिना बताए क्यों चली आई शायद घवरा गई होगी अरे तो मुझे फोन करना था ना है कहां मेरा बच्चा कहा है कि राज और उर्मिला आये हैं मैं देखते हूं आकांग्षा आकांग्षा बाप अरे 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 दरोजा कहलो इस ने मेरे पे मेरे दर्वाजा क्यूंब कर दिया राज इसे कहो ना फिकर मत करो सब ठीक हो जाएक और रुमिला जी आई है अगांग्शा दर्वाजा खोलो और मिला अगांग्शा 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 तुम अपना फैसला सुनाने की हिम्मत रखो या फिर अपना वादा निभाव कि मेरा बच्चा मा यह क्या मजाख है चुप हो जाओ तरुन कुछ कहना चाहती है अरे अब क्या कहना चाहती तरुन मैंने कहा चुप हो जाओ शांत हो जाओ अगांग्शा क्या कहना चाहती है तुम क्या बात है अकांग्शा मैंने फैसला किया है मेरा बच्चा मेरे पास रहेगा यह क्या बखवास कर रही हो अकांग्शा तुम अच्छी तरह जानती हो कि यह बच्चा मेरा है मेरे राज का है लाओ लाओ यह बच्चा मुझे दे दो राज इसे समझाओ अकांग्शा यह सब क्या है तुम खुद हमारे पास आई ती तुमने खुद यह फैसला किया था तरुजी आप कुछ समझाओ अकांग्शा क्या में फैसला कर चुकी हूं फैसला तुम होती कौन फैसला करने वाली हां मुझे तुम्हारा यह फैसला बिल्कुल मन्जूर नहीं है तुम अच्छी तरह जानती हो कि यह मेरा बच्चा है और मैं किसी भी कीमत पर तुमें इसे नहीं रखने दूंगी राज राज समझाओ उसे तरुन क्यों अपनी बीवी से कहते कि यह बच्चा मेरा है मेरा बच्चा है और मेला इस वक्च चलो इस वक्च चलो और मेला बच्चा है और औरमिला चलो मैंने का चलो दिशाइए यह हमारा नहीं सिर्फ तुम्हारा बच्चा है शिर्फ तुम्हारा यह उलाद नाजायस है नाजायस। तुम अच्छी तरह से जानते हो तरुन मैंने कोई पाप नहीं हिया। जो कुछ भी हुआ तुम्हारी रजामंदी सेुआ ता है ऊआ मैं मानता हुए सब कुछ मेरी रजामंदी से शुआ है लेकिन यी थैधा लेकिन यह बच्छा तुम उलोगों को देदोगी अतर्यmachen यह तुम्हें क्या हो गया है तुम्हें तुम आउब आड Uz Cathy सुनि करता दो बास राज अगर मुझे पुलिस में पड़ा तो मैं वहाँ पी जाओंगी अपसेट होनी की कोई बात नहीं है और मेला देखो रिलाक्स रिलाक्स क्या रहा है अकांक्षा से बात करेंगे नहीं तरुम को कहेंगे कि वह अकांक्षा को समझाए ओके लाव पानी प्लीज तू अगर उसका नहीं नहीं तो क्या में बच्चा और रही होसके और तुम मेरा बच्चा रही है कर लेंगे हम चुरो करो जल्दि जलदी फोन करे दो और दो Dr. Patel Mr. Raj She is in a state of shock मैंने इंजेक्शन दे दिया है ब्लड प्रिशर कम हो जाएगा लेकिन एक बात पूछ नहीं थी आप से Mr. Raj क्या कोई शॉक लगा है जी जी हां डॉक्टर साब देट्स बैड कभी-कभी एक्सेजिव शॉक लगने की वज़े से मारीज का माल सिक संदूलन्क हो जाता है जिसके वज़े से ब्रेन हैम्रेज और कोमाटूस का खत्रा बना रहता है डॉक्टर वो काफी एक्स्रीम कंडिशन्स में ही होता है एनिवे यू टेक केयर आफ़र नींद खुलते ही दवा खिला दीजेगा जी जी हो मैं सुबह फिर आता हूँ ओके नहीं नहीं छोड़ो मुझे छोड़ो मुझे तेरा तेरा बच्चा पुर्मिला यह सद्मा परताश नहीं करता है छोड़ो जब तक बेहोश रहती शांत रहती होश में आती ही वो वो पागलो जैसे हरकत करती बेकाबू हो जाती बार बार बाहर की तरफ भागती अपने हातों से बनाया हुआ बच्चे का कमरा उर्मिला ने तोड़ दिया और कहती रहती मुझे मेरा बच्चा चाहिए मुझे मेरा बच्चा चाहिए उसे कंट्रोल करने के लिए बार-बार डॉक्टर को बुलाकर उसे सेड़िविज देने पड़ी मुझसे उर्मेला की यहालत देखी नहीं चाहरी थी यह यहालत नहीं पॉजिश नहीं बहाँ जया है मिस्टर राज, इनकी हलत क्रिटिकल होती चारी है, अगर इसी तरह दोरे पढ़ते रहे तो इनकी जान को खत्रा हो सकता है, मेरे इखाल से बहतर यही होगा कि कल सुबह हम इने मेंटल असाइलम ले जाए, मैं आपकी हलत समझता हूं मिस्टर राज, लेकिन, राज, बेटा, तू? नमस्ते, माजी, माजी, अकांख्षा से बात दरना चाहता हूं हाकंख्षा, मैं तुम से बात करना चाहता हूं हाकंख्षा, मैं अपनी उर्मिला की जान की भीक मांगने हूं मैं जानता हूं तुम बुरी नहीं हूं तुम सही हो या खलत, इसका फैसलत हो, मैं सिर्फ, अपनी उर्मिला की जिन्देगी मांगने हूं तुम से, कल, और्मिला को पागल खाने ले जाएंगे, डॉक्टर्स का कहना है कि, और्मिला की हालत अगर कंट्रोल में नहीं आए तो, उसे, इस अंशीरों में बात कर रखना होगा, क्योंकि कभी व अपने हाथ काट देती हैं, कभी अपने सर बटकती हैं, अगर उसे, फागल खाने लेंके तो, अकाक्षा, मेरी मुस्कराती हसती, खेलती, जैकती जिन्दगी, मेरी दुनिया एक पल में बुच जाएगी, सिर्फ, देखे, मुझे अपनी फिकर नहीं, लेकिन हर रोज, हर पल, हर लम्हा, उर्मेला मर रही, अकांग्षा, मेरी और मेला को बचा लू, सिर्फ तुम मेरी और मेला को बचा सकती है, सिर्फ, सिर्फ, तुम्हारा रहुल, मेरी और मेला को बचा सकता है, अकांग Euch I am милли होगी तुम्हेरी मजबूरी होगी कि तुम्हेरी मम्ता होगी तुम्हेरी जजबात होगी मिकिन मैं आज मैं इसकै कि सामने आया हूँ कि जिसने मेरी उर्मला की जिंदگी मैं खुशिया भरने का वाधा किया आज में वो खुशिया नहीं, उर्मिला की जिंदगी मांगें, हाकांग्षा, मेरी उर्मिला की जान बचा लो, मैं तुम्हारे सामने हाथ जोडता हूं, मेरी उर्मिला की जान बचा लो, हाकांग्षा प्लीज मेरी उर्मिला की जान बचा लो, हाकांग्षा प्लीज मेरी उर् झाल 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 मा मैं मैं उर्मिला को मरने नहीं देना चाहती मा लेकिन मैं अपने राहल को अपने से अलग नहीं कर सकती बेटी एक बिंती है इस बच्चे को तुम राहूल मत बुलाओ मा बेटी यह राहूल नहीं है राहूल मर चुका है बेटी और यह बात तुम अच्छी तरह से समझ लो और एक बात बेटी बेटी मैं नहीं चाहती कि कल कोई भी यह कहें कि यह बच्चा अपनी होने वाली मा की मौत की वजा बने राहूल को भूल जाओ बेटी राहूल को भूल जाओ जूट से रिष्टा तोड़ के सच का दामन थाम ले जूट से रिष्टा तोड़ के सच का दामन थाम ले तू बुराई दूर कर अच्छाई से काम ले नेकी है बस काम की बाकी बाते नाम की ये मैया सबक सिखाती है ये मैया सबक सिखाती है मन्जिल तक पहुंचाती है जै मा शेराँ वाली जै मा दुरगा कली जै मा पहाडाँ वाली हर दुख हरने वाली जै मा शेराँ वाली जै मा दुरगा काली जै मा शेराँ वाली जै मा जोता वाली जै मा जोता वाली जे मा जोता वाली जै मा सिखाती है हुआ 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 है ओ बेबी ओ बेबी ओ मेरा बच्चा मेरा बच्चा राज ओ राज देखो देखो हमारा बच्चा हमें मिल गया राज देखो राज इऑ अपटा राजारश् तो कैसे सोर है राज, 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 I'm so happy, राज, हमारा बच्चा, ओले, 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 ओ मेरा बीट्टा, ओरे बच्चा, अकांग्षजी, वो, राज, मैं आप से क्या कहू, थेंक्यू, आपने मेरी उर्मिला की जान बच्चा ली, थेंक्यू सो माच, नहीं राजी, शहाद, शहाद उसकी इस हालत की जिम्मधार में, मैं ही हूँ, अरे, नहीं, नहीं आंकांग्षजी, आप, आप अंदर चलिये न, आप, आप देखे न, उर्मिला कितनी खुश है, प नहीं, बड़ी मुश्किल से, कड़े दिल से, मैंने अपने मम्ता के बांद को रोक के रखा है, अगर ये बांद तूट गया, तो सब की जिन्दकी पर बाद हो जाएगी, मुझे जाना ही होगा, मैंने राहुल की कसम काई है, कि मैं वापस कभी नहीं आऊंगे, और आपको मुझे डूनने की खोशिच मत कीजेगा, पिटा, रोते नहीं, सब ठीक हो जाएगा, निया, ये कैसी बाते कर रही हो तुम, क्या हो गया तुम दोनों को, क्यों मरना चाहते हो, क्यों मरना चाहता है मेरा राहु, क्योंकि वो मुझसे प्यार करता है, मा, और मैं भी उसे बहुत प्यार करती हूँ, हम दुनों शादी करने वाले थे, मगर, अन्जाने में, अन्जाने में हम, हम से, हम सब वो भूलों के जो, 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 हम से, हम में, हम मुझसे अन्जाने देवार करते हैं क्यों सिर्णाशल से, हम दुनों शूर्यार करते हैं, हम से, जो, जो, इतना बड़ा कदम उठाने जा रही है तो अब जानने को क्या बचाए मा बोलो बहुत कुछ कि बहुत कुछ जानने को बचाए कि राहूल को छोड़ने के बाद मैं घर चली गई तरुन अपने काम में मस्रूफ रहने लगे और मैं मैं राहूल को भुलाने की कोशिश करने लगी फिर फिर एक दिन मा के हल्थ चेकप के लिए तरुन उन्हें शेहर लेके गए और वापस आते वक्त एक एकसिडेंट में दोनों मैं बिल्कुल अकेली पड़ गई थी और मैंने रुच्चिता नर्सिंग हों में नौकरी कर ली फिर एक दिन तुम्हर जन्मों कि तुम्हर जन्मों कि तुम्हर जन्मों कुछ नहीं हुगा रहुलकु ये फल है मेरे कर्मों का या है कोई बत दुआ तो जख की इस आग में जो जिस्म मेरा है जल रहा जिस्म मेरा है जल रहा जिस्म मेरा है जल रहा काटों पे है चल रहा अल्ला करम मौला करम कर अपने बंधों पे तु रहम झाय जिस्म मेरा जास पbahn कर बंध़ मौला कर द leg आ जातकी कि बंधंभब मौला कर क्व Oh सब्च鬼 क्याiantes कंना चाया जिस्म मेरा हो ו फीदí पबमtoo जOoh, जिस्म मौला हूब रहाँ जिस्म मेरा हूँ नहीं हुण्टा जालिश् सब्स्सक्वाब झाल झाल राहुल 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 राहूल दर्वासा तर्वासा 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 रहूल यह क्या किया मेरे बच्छा रहुल यह तुम और क्या किया रहुल रहुल सारी मुद्बा रहुल रहुल बोज लेकर नहीं जी सकता था कोई बोज नहीं है तुमने मेरा खॉलाटेंट क्यों नहीं किया राहूल हम बाई बेंड नहीं है राहूल बाई बेंड नहीं है राहूल मैं ममा के बेटी नहीं है राहूल मुझे पाला है बाई बेंड नहीं है राहूल बाई बाई देगा है राहूल माँ एढ़ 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 झाल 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 ताज की तरहा है तराशा ये तन तीर की तरहा है तीखे नयन ताज की तरहा है तराशा ये तन तीर की तरहा है तीखे नयन तुम्हारा तबसम तुम्हारा तरन्न। तुम्हारा तबसम तुम्हारा तरन्न। तुम्हारा ये तिल ले आया तुम्ही तक तुम्हारा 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 झाल झाल